हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल Education with Gaurav में। Uttrakhand Lecturer Chemistry के लिए हम तैयारी करें दोस्तों। मेरा जो ऑनलाइन बैच है वो शुरू हो चुका है और काफ़ी सारे बच्चों ने उसमें एडमिशन भी लिया है। तो आप लोग जल्दी से जो है मुझे मेरे whatapp नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं आगे के जितने भी वीडियोज़ हैं उनको देखने के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, जो आप लोगों में से बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे हैं कि जब रिजल्ट आएगा तो तब हम तैयारी करेंगे, तो दोस्तों इस प्रकार से नहीं होता है। रिजल्ट जो है वो अपने टाइम पर आ जाएगा, लेकिन अगर आपके सेवेंटी प्लस मार्क्स जो हैं प्रीलिम्स के अंदर हैं तो आप ज़रूर जो है तैयारी को ज्वाइन कर दीजिए, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप पर्याप्त तैयारी कर पाएंगे। अभी आप अगर शुरू करेंगे तो दो से तीन महीने के अंदर हम सिलेबस को ख़त्म करेंगे, दो महीने के अंदर लगभग, और उसके बाद जो है आपका रिवीजन भी आसानी से हो जाएगा। साथ के साथ सारी की सारी चीज़ें आप, आप इत्मीनान से पढ़ने में सक्षम होंगे, ठीक है। तो आप लोग इस तरीके से मत सोचिए कि अब जब रिजल्ट आएगा तो हम करेंगे। और वैसे भी अगर आप इस चीज़ को करते हैं तो आगे आने वाली जो वैकेंसी है उसके लिए आपका फ़ायदा ही है, और अदर स्टेट्स की भी जो वैकेंसी आती है, यूपी वगैरह की, हरियाणा की, इन सब के लिए आपको फ़ायदा ही होने वाला है। तो ऐसा तो है नहीं कि आपको पढ़ के कोई नुकसान हो जाएगा। नॉलेज जो है लेना, जितना भी जो नॉलेज है वो लिया हुआ अच्छा ही होता है, वो ख़राब तो नहीं होता है, ठीक है। और वैसे भी लॉकडाउन, लॉकडाउन का टाइम है दोस्तों, और मुझे नहीं लगता है कि दो से तीन महीने तक कोई भी ऑफलाइन कोचिंग जो है इसमें, इसमें खुलने वाली है। तो इस तरीके से जो वो ऑफलाइन कोचिंग में ना जा तो जाना सेफ भी नहीं है और वो खुलने वाली भी नहीं है। तो बेहतर है कि ऑनलाइन घर पे बैठ के आराम से पढ़ा जाए। और बाकी मैं आपका सिलेबस वाइज आपका जो है पूरा सिलेबस करवाऊंगा और साथ के साथ प्रैक्टिस सेट भी हम डिस्कस करते रहेंगे बीच बीच में, ठीक है। तो फ्रेंड्स, उसी सीरीज़ में मैं, मैंने आपके बीच में एक थर्टी क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट कल डिस्कस किया था और एक नया प्रैक्टिस सेट मैं आज आपके बीच में डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। तो इसी प्रकार से हम सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है चीज़ें पढ़ेंगे और आप मुझे मेरे whatapp नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको डिटेल प्रोवाइड किया की जाएगी। उसके लिए मैं एक टेलीग्राम ग्रुप बना रहा हूँ जिसमें कि सारे बच्चे जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। अब बाकी आपकी मर्जी है, मैं और कुछ नहीं बोलूँगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, among the following which one does not exist, निम्नलिखित में से किन इनका जिनका अस्तित्व नहीं है। तो यहाँ पर है N F five, S B F five, C है आपके पास पी एफ फाइव और डी है ए एस एफ फाइव। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है उसमें एन एफ फाइव की बात हुई है। नाइट्रोजन के जो है वो एन एफ फाइव जो है वो क्यों नहीं बना सकता है, क्योंकि उसके आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन जो है वो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में तीन ही इलेक्ट्रॉन शेष हैं और वो तीन जो है वो मैक्सिमम तीन जो है आपके एलिमेंट्स से जुड़ सकते हैं। तो मैक्सिमम वो एन एस थ्री तक बना सकता है, इसलिए एन एफ फाइव पॉसिबल नहीं है, उसका एग्जिस्टेंस नहीं है। तो इसलिए ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट देखिए, impossible orbit amongst following is, तो निम्नलिखित में से क्या असंभव कक्षाएं हैं? तो two S, two P, three F and four D. तो इसमें से आपको कौन सी असंभव लगती है, जल्दी जल्दी से बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर है वो कौन सा है, ऑप्शन सी है। थ्री एफ ऑर्बिटल आपने कभी नहीं सुना होगा, आपने ऑफबाउ का और जो प्रिंसिपल है वो पढ़ा हुआ है। ऑब्वियसली जो एफ जो है ऑर्बिटल है वो कहाँ से शुरू होता है, फोर से शुरू होता है, यानी फोर एफ से जो है उसमें इलेक्ट्रॉन भरना शुरू होते हैं। तो थ्री एफ नाम का कोई भी ऑर्बिटल नहीं है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 43 है, the azimuthal quantum number for P and F orbital are respectively. तो पी और एफ ऑर्बिटल के लिए जो एजीमुथल क्वांटम नंबर है उसका वैल्यू क्या होता है, तो जल्दी से बताइए। यहाँ पर आसान क्वेश्चन है, हमने जो है क्वांटम नंबर पढ़े हैं तो हम जानते हैं कि एस के लिए जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, जीरो होती है, पी के लिए वन होती है, फिर डी के लिए टू होती है और एफ के लिए थ्री होती है। तो यहाँ पर बात हो रही है पी और एफ की, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, जिसमें कि क्या दिया हुआ है, जीरो और वन दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और एजीमुथल क्वांटम नंबर को हिंदी में क्या कहते हैं, दिगंशीय क्वांटम संख्या, एल से जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, ये बात याद रखना। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप इस तरीके से ये एल को एस जो है उसकी जब वैल्यू जीरो जीरो एस के लिए जो है वो एल की वैल्यू जीरो होती है और एम की वैल्यू भी जीरो ही होती है, जबकि पी के लिए जो है वहाँ पर एल की वैल्यू जो है वो वन होती है और एम की वैल्यू हम जानते हैं कि माइनस एल से लेकर प्लस एल तक होती है। तो इस प्रकार से तीन वैल्यू हो जाएंगी, तो टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स का इससे पता चल सकता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in the Bohr model of hydrogen atom let R, V and E represent the radius of orbit, the speed of electrons and total energy of electron respectively. तो हम जानते हैं कि भाई आर जो है वो रेडियस हो जाती है बोहर मॉडल के अकॉर्डिंग, we जो है उसकी वेलोसिटी है और ई उसका रेट, ई जो है वो आपका इलेक्ट्रॉन रिस्पेक्टिवली है, ठीक है। तो आपको बताना है which of the following quantity is proportional to the quantum number N. तो यहाँ पर से चार क्वांटिटी आपके पास दे रखी है, we into are दे रखा है फर्स्ट में, सेकंड में दे रखा है आपके पास are into E, third में ई अपॉन we दे रखा है और डी में दे रखा है आर अपॉन ई। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात हो रही है कि कौन सी जो क्वांटिटी है वो एन के प्रोपोर्शनल होगी। तो हम जानते हैं कि जो आपके बोहर हैं उन्होंने क्या कहा था अपने सिद्धांत के अंदर कि जो आपका एम we are है वो किसके इक्वल टू होता है, एच अपॉन टू पाई के इक्वल, यही बताया था ना, है ना। Momentum, angular momentum M V M V R जो है वो एच अपॉन टू पाई के अकॉर्डिंग होता है। तो इस फॉर्मूले के अंदर देखिए आप कि एम we are H upon two pi, N H upon two pi, है ना। तो यहाँ पर ये एच अपॉन टू पाई तो कांस्टेंट है और एम बी आर के अंदर भी एम, एम भी कांस्टेंट है, तो ऑब्वियसली जो एन है वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, बी आर के। तो बी आर किसमें है, ऑप्शन फर्स्ट में राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। चलिए आगे चलते हैं। ये सारा किसके, बोर के सिद्धांत के अनुसार है, ये बात याद रखना। चलिए आगे चलते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 45 के अंदर क्या कह रहा है, the ground state electronic configuration of central metal atom in some octahedral complexes are given below, in which case the electronic transition is forbidden as per as per spin selection rule. तो स्पिन, स्पिन सिलेक्शन रूल के अकॉर्डिंग हमें बताना है कि कौन सा जो ट्रांजिशन है वो फॉरबिडन होगा। तो यहाँ पर देखिए चार ट्रांजिशन आपके पास दे रखे हैं और ये कौन से ट्रांजिशन के अंदर होता है ऐसा, ये आपका डी डी ट्रांजिशन। तो डी डी ट्रांजिशन में बेसिकली आपने पढ़ा होगा, हम आगे भी इसको पढ़ेंगे लेक्चर्स के अंदर किस प्रकार से जो डी ऑर्बिटल्स होते हैं उस वो क्या होते हैं, स्प्लिट हो जाते हैं दो ऑर्बिटल्स में, जिनको कहते हैं टी टू जी और ई जी ऑर्बिटल, ठीक है। तो इस प्रकार से दो भागों में वो विभक्त हो जाते हैं, जिसमें एक लोअर एनर्जी वाला स्तर होता है और दूसरा हायर एनर्जी होता है। तो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के अंदर T two G lower energy पे और ई जी जो है वो हायर एनर्जी पे होता है। लेकिन इनके बीच में जो इलेक्ट्रॉन है वो कब, उसका ट्रांजिशन कब होगा, जब कि वो क्या करेगा, स्पिन सिलेक्शन रूल को फॉलो करेगा। और स्पिन सिलेक्शन रूल जो है वो क्या कहता है कि जो स्पिन है वो उसकी वैल्यू चेंज नहीं होनी चाहिए ग्राउंड स्टेट से अप और एक्साइटेड स्टेट में जाते हुए, है ना। यानी कि अगर ग्राउंड स्टेट में जो है सिस्टम के अंदर इस प्रकार से क्लॉकवाइज है तो एक्साइटेड स्टेट में भी इसी प्रकार से क्लॉकवाइज उसका ट्रांज जो स्पिन है वो होना चाहिए, उसमें चेंज नहीं होना चाहिए। अगर ये ऐसा है तो ऊपर इस प्रकार का नहीं हो सकता है, ये फॉरबिडन हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पर कौन सा सही हो सकता है, जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर, दिमाग लगाइए थोड़ा सा और उसके बाद बताइए मुझे क्या हो सकता है। तो यहाँ पर जो दोस्तों जो राइट आंसर है वो कौन सा है, जल्दी से बताइए। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो ऑप्शन कौन सा है, फर्स्ट है, ठीक है। और कैसे है इसमें हम इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। इसके एक्सप्लेनेशन से आपको पता चल जाएगा क्लियरली, क्योंकि यहाँ पर छः इलेक्ट्रॉन जो है वो टी टू जी के अंदर जाएंगे पहले तो, और ई जी के अंदर इन्होंने कहा कि एक इलेक्ट्रॉन जाएगा जो कि अपर स्टेट है। तो अगर हम इसका स्पिन निकालें तो इसका टोटल स्पिन थ्री बाई टू हो जाएगा और ई जी में जो एक इलेक्ट्रॉन तो उसका स्पिन हाफ हो जाएगा। तो अगर हम इनमें चेंज देखें तो चेंज कैसे निकालेंगे, दोनों को माइनस कर देंगे, एस टू में से एस वन को माइनस कर देंगे। तो जब इनको माइनस करेंगे दोस्तों तो ये कुछ इस प्रकार से आ three two three by two में से वन बाई टू माइनस करने के बाद ये हो जाएगा टू बाई टू यानी कि वन। इसका मतलब कि ये क्या नहीं हो रहा है, जीरो नहीं हो रहा है, और जीरो नहीं हो रहा है तो इसका मतलब ट्रांजिशन क्या है, फॉरबिडन है। किसी भी जो है वो डी डी ट्रांजिशन के अंदर जो ट्रांजिशन है वो क्या होना चाहिए, अलाउड तभी होगा जबकि स्पिन जो है वो डेल्टा एस की जो वैल्यू है डेल्टा एस जो है वो जीरो के इक्वल होना चाहिए, तब जो है स्पिन जो है वो अलाउड माना जाएगा, ठीक है। इसके अलावा एक लेपोर्टे का भी होता है रूल, तो वो क्या होता है, बे-, बेसिकली एल की जो वैल्यू है वो प्लस माइनस, डेल्टा एल की वैल्यू जो है प्लस माइनस वन के बराबर होनी चाहिए, तो वो भी हम देखेंगे आगे। नेक्स्ट देखिए, among the given statement regarding the structure of NH3 and H3O positive, which one is incorrect? तो हमें बताना है कि इसमें से जो NH3 और H3O positive के स्ट्रक्चर के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट देखिए, all N H bonds in NH3 are equal in length and strength. NH3 में जो है सारे के जो, जो बॉन्ड हैं वो इक्वल लेंथ के हैं और स्ट्रेंथ के हैं। सेकंड में वो कह रहा है कि all O H bond in H three O positive are equal in length and strength. Third कह रहा है कि the, sorry N in N H three and oxygen in H three O positive both are atoms involve in S P three hybridization. And fourth के अंदर वो कह रहा है कि number of lone pair of electron in nitrogen atom N H three is only one but two on oxygen atom. Okay, तो यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन फोर है वो गलत है, क्योंकि वहाँ पर बात हो रही है कि एन एच थ्री के अंदर जो वो कह रहा है कि only one pair of lone pair है, तो ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि तीन जो है वो एन के जो तीन इलेक्ट्रॉन है वो ऑब्वियसली तीन जो है हाइड्रोजन के साथ लग गए और एक उसमें जो है वो लोन पेयर और एटम रह गया है, ठीक है, तो ये ठीक है। लेकिन ऑक्सीजन पर वो कह रहा है कि दो हैं, तो ये गलत है। यहाँ पर एच थ्री ओ पॉजिटिव के अंदर भी एक ही लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा। जब आप इसके स्ट्रक्चर को देखेंगे तब आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा कि एच थ्री ओ पॉजिटिव, क्योंकि यहाँ पर जो है वो तीन जो है वो बॉन्ड जब ऑक्सीजन के साथ वो बना लेगा उसके बाद जो है एक लोन पेयर शेष रह जाएगा, ओ पॉजिटिव की बात हो रही है, ठीक है। तो इसलिए ये ऑप्शन गलत ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दो उसने लोन पेयर की बात की, दो लोन पेयर यहाँ पर प्रेजेंट नहीं होते क्योंकि वो एच थ्री ओ पॉजिटिव की बात कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर देखिए एन एस, बाकी सारे स्टेटमेंट ठीक है। एन एच थ्री जो है उसमें एन जो है उसमें एच थ्री ओ पॉजिटिव में ऑक्सीजन परमाणु वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन, ये ठीक है क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन जो है वो एस पी थ्री है इनमें, ये बिल्कुल ठीक है। और इसको निकालने के लिए हम आगे देखेंगे कि क्या हो सकता है, ठीक है, हाइब्रिडाइजेशन भी निकालेंगे हम। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं उससे पहले, among the following both the member of dash of which pair are paramagnetic. तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जब इस प्रकार के डाई मॉलिक्यूल्स को हम निकालना पड़ता है कि किस ये पैरामैग्नेटिक है या किस प्रकार का ये एलिमेंट है, तो उसके लिए दोस्तों हमारे पास क्या तरीका होता है, उसके लिए हम क्या करते हैं, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के अनुसार जो है इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन ए है। और उसका पता कैसे चला है, जैसे ये नाइट्रोजन टू और पॉजिटिव है तो नाइट्रोजन ऑब्वियसली जो है सात होता है, सात दूनी चौदह हो गया, और पॉजिटिव मतलब उसमें एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया। तो तेरह इलेक्ट्रॉनों का हम डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस प्रकार से दिखा देंगे। सबसे किसके अकॉर्डिंग, एमओटी के according, sigma one, one S two, फिर sigma N T one S two, फिर सिग्मा टू एस टू, फिर sigma N T two S two, फिर नेक्स्ट आपके पास pi two P two X, pi two P two Y, और बचा एक इलेक्ट्रॉन जो है वो किस में जा रहा है, सिग, sigma two P one Z, यानी कि एक ही इलेक्ट्रॉन जो है रह, रह गया था जो कि अयुग्मित है, यानी कि अनपेयर्ड है, जो कि जेड में टू पी जेड के अंदर जा रहा है, सिग्मा टू पी जेड। तो इसका मतलब जो एन टू पॉजिटिव है वो अनुचुंबकीय हो गया है, है कि नहीं। और उसके बाद सेकंड जो है, दूसरा जो है इसमें देखिए, पहला इसमें एन टू पॉजिटिव था और दूसरा बी टू था, यानी कि बोरोन टू, यानी कि दस इलेक्ट्रॉन, दस इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से होगा, सिग्मा वन एस टू, फिर sigma N T one S two, फिर सिग्मा टू एस टू, फिर sigma N T two S two, कितने हुए, दो दो चार दो छः दो आठ हो गए, और उसके बाद दो बचे तो वो ये क्योंकि दोनों की एनर्जी इक्वल होती है, पाई वाले जो है टू पी एक्स और वाई, तो इसलिए इसमें इलेक्ट्रॉन पहले एक एक दोनों में जाएगा, फिर उसके बाद पेयरिंग होगी, तो एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो गया, तो दोनों में एक एक समझ लो दो अनपेयर इलेक्ट्रॉन इसमें हो गए, तो ये भी अनुचुंबकीय हो गया। इस प्रकार से वो दोनों ही हमारे अनुचुंबकीय हो गए। इस प्रकार के डाइमोलिक्यूल्स का कहीं पर भी आएगा तो हमें क्या करना होता है, सीधे सीधे एमओटी की थ्योरी के अकॉर्डिंग जो है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के पता करना होता है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर वो कह रहा है the maximum number of electrons in an atom for which the sum of their principal and azimuthal quantum number equal to three can be. तो यहाँ पर वो कह रहा है कि the maximum number of electron in atom, जिसके लिए कि एजीमुथल क्वांटम नंबर की जो वैल्यू है वो तीन है। तो जब एजीमुथल क्वांटम जो नंबर है उसकी, सॉरी, जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर और एजीमुथल क्वांटम नंबर की जो वैल्यू है वो टोटल इक्वल तीन होनी चाहिए। तो उसके लिए क्या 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 जो है वो पॉसिबिलिटी हो सकती है, तो इसके लिए तीन पॉसिबिलिटी हमारे पास टोटल यहाँ पर संभव है। देखिए क्वेश्चन फर्स्ट यहाँ पर राइट आंसर है, कैसे, जब हमारे पास जो टोटल वो कह रहा है कि एन प्लस एल तीन होनी चाहिए, तो उसके लिए तीन संभावनाएं हो सकती हैं। हो सकता है कि जो एन है वो वन हो और एल की वैल्यू टू हो, तो उस स्थिति में भी दोनों को जोड़ के तीन होगा, लेकिन ऑर्बिटल वन डी होगा। क्यों? क्योंकि एल की वैल्यू यहाँ पर टू है और टू है तो इसका मतलब डी हो जाएगा, और एन की वैल्यू वन है तो इसलिए वन हो गया, तो वन डी ऑर्बिटल हो गया। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि एन की वैल्यू टू हो जाए और एल की वैल्यू वन हो जाए, उस स्थिति में भी ये तीन हो गए दोनों जोड़ के, और चूंकि ये एल की वैल्यू वन हो गई तो इसका मतलब ऑर्बिटल कौन सा है, पी है, और टू जो है वो कहाँ से आया, क्योंकि एन की वैल्यू टू है, हो गया। और तीसरी जो संभावना है वो हो सकता है कि एन की वैल्यू तीन हो जाए और एल की वैल्यू जो है वो एक भी ना हो, यानी कि जीरो हो, तो जीरो की वैल्यू की स्थिति में जो है ऑर्बिटल एस हो जाएगा और वहाँ पर एन की वैल्यू ऑलरेडी तीन दी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो पहला वाला है ये वन डी, तो वन डी इस प्रकार का कोई ऑर्बिटल तो एग्जिस्ट करता नहीं है, तो बचे हुए कौन से हैं, टू पी और थ्री एस। तो हम जानते हैं कि पी में कितने रह सकते हैं अधिकतम, छः इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, और एस में अधिकतम दो, तो टोटल छः और दो कितने हो गए, आठ। तो इसलिए राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर हो गया। समझ गए, I hope आप लोग समझ गए होंगे।
नेक्स्ट देखिए, the total number of lone pair of electrons in X E O F four is. तो यहाँ पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालना है इसके अंदर, तो इसके अंदर कैसे निकालेंगे, हमें टोटल इसका स्ट्रक्चर पता होना चाहिए। तो उसके लिए हमें सिंपल जो सेंट्रल एटम है जीनॉन, तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिटल का पता हो तो बाकी चीज़ें आसानी से हो सकती हैं। तो हम जानते हैं कि आउटर मोस्ट ऑर्बिटल में इसमें आठ इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, तो आप लगा लीजिए चार इलेक्ट्रॉन तो फ्लोरीन के साथ जो है बॉन्ड बनाएंगे सिंगल सिंगल, और एक जो है वो ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीजन के साथ जो है वो जाहिर सी बात है दो इलेक्ट्रॉन की क्या होगी, पेयरिंग होगी। तो कितने हो गए, चार और दो छः हो गए, तो बचा एक इलेक्ट्रॉन। तो जो एक इलेक्ट्रॉन होगा वो जीनॉन के ऊपर इस प्रकार से लोन पेयर के फॉर्म में रहेगा। तो इसका मतलब इसमें एक लोन पेयर है और टोटल कितने हैं, पांच बॉन्ड पेयर हैं। तो पांच इसमें हो गए बॉन्ड पेयर और एक हो गया आपका लोन पेयर। तो इस प्रकार से टोटल छः हो गए, और जब छः होते हैं टोटल तो इसका मतलब कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होता है, S P, S P three D two, है ना। तो इसीलिए यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन हो गया आपका S P three D two और पांच बॉन्ड पेयर और एक लोन पेयर है। बाकी निकालने का तरीका इसमें कुछ इस प्रकार से भी अगर स्ट्रक्चर ना पता हो तो इस प्रकार से निकाल सकते हैं कि सबसे पहले number of valence electron XC में आठ हैं, जो है ऑक्सीजन में छः हैं, फिर आपके बैलेंस इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन के अंदर सात हैं, सबके देखने पड़ेंगे। फिर टोटल बैलेंस इलेक्ट्रॉन कुछ इस प्रकार से निकालते हैं, आठ और छः, और जो चूँकि वो एफ फोर है तो एक एफ में सात हैं तो टोटल सात चौको अट्ठाईस हो गए, तो टोटल जोड़ के ये चौदह अट्ठाईस बयालीस हो गए। और चूँकि पांच बॉन्ड पेयर है इसके अंदर तो इसलिए उनको डिवाइड कर दे, सॉरी टोटल जो है वो बयालीस जो है वो हैं, और चूंकि सेंट्रल एटम पे जो है टोटल बैलेंसी आठ है तो इसलिए इसको आठ से डिवाइड कर दिया। तो आठ से डिवाइड करने के बाद ये पाँच आ गया बॉन्ड पेयर और एक जो बचा है वो लोन पेयर रहेगा। इस प्रकार से भी निकाल सकते हैं। वैसे तो हम स्ट्रक्चर के माध्यम से ही ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, consider the following assertion A and reason A, यानी कि यहाँ पर हमको दो स्टेटमेंट दिया हुआ होगा, यानी कि एक स्टेटमेंट दिया है और दूसरा उसका कॉज दिया है, तो वो बताना है। तो यहाँ पर देखिए स्टेटमेंट कुछ इस प्रकार से है, azimuthal quantum number suggest about the spatial distribution of electron cloud about the nucleus. ठीक है, तो न्यूक्लियस के चारों ओर जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है उसके बारे में जो है द्विगुणीय क्वांटम संख्या जो है हमें बताती है। तो ये एक स्टेटमेंट है। दूसरा रीजन कह रहा हूं कि it gives information about the spatial distribution of electrons cloud about the nucleus. तो न्यूक्लियस के चारों तरफ जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है उसके, सॉरी न्यूक्लियस में जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है उसके बारे में ये वितरण में हमें सूचना देती है। तो हमारे पास हमें बताना है कि क्या दोनों ही सत्य हैं या दोनों ही असत्य हैं, या उनका जो स्टेटमेंट वो बिल्कुल सही है या उसका रीज़न सही नहीं है, या चौथा है कि स्टेटमेंट गलत है लेकिन रीज़न सही है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है दोस्तों वो ऑप्शन सी है। स्टेटमेंट तो ठीक है लेकिन रीज़न यहाँ पर गलत है, क्योंकि वहाँ पर बात हुई है it gives information about the spatial distribution of electron cloud about the nucleus. तो यहाँ पर न्यूक्लियस के अबाउट वो कह रहे हैं, जबकि वो इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो न्यूक्लियस के अबाउट नहीं बल्कि उसके चारों तरफ जो है इलेक्ट्रॉन के डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, इलेक्ट्रॉन क्लाउड के बारे में बताता है। तो ये गलत हो जाएगा, इसीलिए राइट आंसर ऑप्शन सी है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगले, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है if delta G delta zero is less than P then electronic configuration of D four species will be. तो यहाँ पर अगर जो डेल्टा पी है, सॉरी, तो डेल, डेल्टा जीरो क्या होता है दोस्तों, स्प्लिटिंग एनर्जी इसको कहा जाता है। यानी कि जो आपका डी डी ट्रांजिशन होता है उसमें मैंने बताया कि डी ऑर्बिटल जो है वो आपस में स्प्लिट होंगे और दो भागों में विभक्त हो जाएंगे, तो उनके बीच में जो एनर्जी का गैप आ जाएगा, स्प्लिटिंग एनर्जी, उसी को हम डेल्टा जीरो कहते हैं। और पी क्या होता है, पेयरिंग एनर्जी कहते हैं। तो अगर जो वो स्प्लिटिंग एनर्जी है वो अगर कम हो पेयरिंग एनर्जी, तो उस स्थिति में इन चारों में से कौन सा अभिविन्यास फॉलो होगा वो हमें बताना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर पहले के अंदर देखिए T two T T T two G जो है उसमें चार इलेक्ट्रॉन है और ई जी में एक है। दूसरे में टी टू ई ई जी में जो है वो चार, सॉरी, और टू टी टू जी में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। तीसरे में टी टू जी के अंदर जो है तीन इलेक्ट्रॉन है और ई जी में वन इलेक्ट्रॉन है, और चौथे में टी टू जी में दो इलेक्ट्रॉन है और ई जी में भी दो इलेक्ट्रॉन है। चूंकि जो है जब हमारे पास स्प्लिटिंग एनर्जी जो डेल्टा जीरो है उसकी वैल्यू जो है वो कम हो जाएगी पेयरिंग एनर्जी से, तो उस स्थिति में जो है स्प्लिटिंग जो है वो अपेक्षाकृत ज़्यादा ऊंची नहीं होगी, यानी कि दोनों की जो एनर्जी है उनके बीच में जो गैप है वो कम होगा। तो यहाँ पर सपोज ये ऊपर का ऑर्बिटल है, ये नीचे के हैं, इनके बीच में ये गैप जो है वो कम हो जाएगा। जब गैप कम होगा तो इलेक्ट्रॉन क्या होगा, नीचे वाले जो लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल पर ज़्यादा अच्छे तरीके से कूदेगा, जल्दी कूद जाएगा और आसानी से कूद जाएगा। तो इसकी स्थिति में क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन जो है, जो स्पीसीज है वो कैसी हो जाएगी, हाई स्पिन हो जाएगी। तो हाई स्पिन इसमें कौन सी है, ऑप्शन यहाँ पर सी जो है हाई स्पिन है। आप देख सकते हैं क्योंकि तीन इलेक्ट्रॉन के बाद चौथा इलेक्ट्रॉन जो है इसमें पेयर होने के बजाय क्या हो गया, ऊपर वाले में कूद गया। ठीक है, ये कुछ इस प्रकार से होता है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो पांच हैं हमारे पास डी ऑर्बिटल्स, उसमें हमने देखा कि किस प्रकार से D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स इस प्रकार से तीन जो है ऑर्बिटल्स में डिवाइड होता है, और ऊपर वाले जो है वो दो ऑर्बिटल इजी ऑर्बिटल कहलाते हैं, जिसमें डी जेड स्क्वायर और D X square minus Y square होता है।
अब अगर यहाँ पर इनका गैप जो है छोटा है तो इलेक्ट्रॉन चौथा जो है वो पेयर नहीं होगा, बल्कि ऊपर कूदना ज़्यादा प्रेफर करेगा। तो उस स्थिति में जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या हो जाएंगे, ज़्यादा अनपेयर्ड हो जाएंगे, और ज़्यादा अनपेयर्ड होंगे तो स्पिन कैसा होगा, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स यहाँ पर बनेगा। तो ये बात याद रखना कि कई क्वेश्चंस इसी के बेस पर सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। अगला देखिए हमारे पास, which one of the following hybridization is involved in the compound having bipyramidal structure. तो यहाँ पर कुछ गलती है क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है कि बाइपिरामिडल, तो जो इसका सही उत्तर है दोस्तों वो ऑप्शन बी है, एस पी थ्री डी। तो एस पी जो थ्री डी है उसमें बाइपिरामिडल नहीं बल्कि ट्राइगोनल बाइपिरामिडल स्ट्रक्चर होता है। तो इन्होंने क्वेश्चन में ट्राइगोनल लिखना भूल गए। तो S P D three D जो हाइब्रिडाइजेशन होता है उसके अंदर ट्राइगोनल बाइपिरामिडल स्ट्रक्चर होता है और नो लोन पेयर, कोई भी लोन पेयर सेंट्रल एटम पर नहीं होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए, which one of the following electronic transition require the least energy. तो ये मैंने आपको कल भी बताया था कि जो सबसे मिनिमम एनर्जी का ट्रांजिशन होता है वो किस में होता है, आपका एन टू पाई में होता है, N to pi N T के अंदर, और सबसे हायर एनर्जी का आपका सिग्मा से सिग्मा एन टी के अंदर। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ये बात याद रखना। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the number of orbital present in my in in sub levels given by. तो सब लेवल्स में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो किसके द्वारा दिए जाते हैं, एल प्लस वन के द्वारा, एल माइनस वन के द्वारा, सी है T two L plus one minus one के द्वारा, और डी है टू एल प्लस वन के द्वारा। तो ये आपने पढ़ा होगा कि जो वैल्यू है इसकी टोटल निकालती हैं टू एल प्लस वन के बराबर, ये हमने क्वांटम नंबर के अंदर पढ़ा है, ठीक है। तो टू एल प्लस वन, जहाँ पर जो एल है हम जानते हैं द्विगुणीय क्वांटम नंबर होता है और एन क्या होता है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन के अंदर कह रहा है which one of the following is not correct. तो यहाँ पर पहला है delta X into delta P is greater than equal to H upon four pi. दूसरा the maximum number of electron in an orbit is equal to N square. C है the maximum number of electron in a sub atomic subshell is equal to two into two L plus one, and D है the number of nodes in the three S orbital is two. ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन कौन सा होगा, बी होगा, क्योंकि यहाँ पर मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन किसी भी कक्षा के अंदर टू एन स्क्वायर होता है, न कि एन स्क्वायर। ठीक है, तो ये बात याद रखना। बाकी फर्स्ट वाला जो है वो हाइजेनबर्ग के अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग है, और जो बाकी ये अभी मैंने बताया आपको कि इलेक्ट्रॉन में maximum number of electrons sub shell के अंदर कितने हो सकते हैं, two into two L plus one के बराबर होते हैं, और नंबर ऑफ नोड्स कैसे निकालते हैं ये अभी हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखेंगे। ठीक है, अगला देखिए next question, the ground state electronic configuration of an elements argon, argon के बाद ये थ्री डी टेन है, फोर एस टू है और फोर पी टू है। इसका मतलब कौन कितना हो गए, एक्स कितना हो गया इसका नंबर, एटॉमिक नंबर हो जाएगा अठारह दस अट्ठाईस और दो तीस और दो बत्तीस। तो बत्तीस क्या हो सकता है, जिंक तक, जिंक तीस तक तो हमको याद रहता है। उसके बाद जिंक से आगे जब हम बढ़ते हैं तो हम इकतीसवां जो आएगा वो पी ब्लॉक के अंदर आएगा थर्टीन ग्रुप में, और उसके बाद जो उसके बत्तीसवां आएगा वो आपके फोर्टीन ग्रुप के अंदर चला जाएगा। तो फोर्टीन ग्रुप के अंदर हम ऊपर से नीचे की ओर जब आते हैं तो हमें सबसे ऊपर क्या मिलता है, कार्बन, फिर सिलिकॉन, फिर जर्मेनियम। तो इसका मतलब ये क्या है, जर्मेनियम है, इसलिए राइट आंसर ऑप्शन बी है। ठीक है, इस तरीके से हमें ये करना है। नेक्स्ट देखिए, the number of nodal planes in an angular distribution function of four S four P Y and four Z orbitals are respectively. तो यहाँ पर बात हो रही है कि नोडल प्लेन्स में निकालना है हमको, तो इसको मैं लास्ट में बताऊंगा आपको कि नोडल प्लेन्स जो हैं वो कैसे निकाले जाते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली फोर एस के अंदर जो है number, number of nodal planes हैं वो जीरो होते हैं, फोर पी में वन होते हैं और फोर डी जेड के स्क्वायर के अंदर वो टू होते हैं। ये किस प्रकार से होते हैं इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, अभी हम देखेंगे आगे क्वेश्चन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the orbital angular momentum for a four D electron is. तो फोर डी इलेक्ट्रॉन के लिए हमें ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, तो कल भी हमने इस प्रकार का एक क्वेश्चन किया था, कैसे करते हैं, अंडर रूट क्या होता है, under root L into L plus one into H होता है। ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, under root L into L plus one into H होता है, है ना। और यहाँ पर जो है बात हो रही है फोर डी ऑर्बिटल के लिए, तो डी ऑर्बिटल के लिए जो है एल की जो वैल्यू है उसको पुट कर लेंगे और उसको पुट करने के बाद जो है आंसर निकल आएगा। तो डी ऑर्बिटल के लिए एल की जो वैल्यू है वो ऑब्वियसली टू होती है, एस के लिए क्या होती है जीरो होती है, पी के लिए वन होती है, उसके बाद डी के लिए एल, एल की वैल्यू टू होती है। टू रखेंगे तो two into two plus one, क्योंकि L into L plus one into H होता है, दो दूनी दो और तीन दूनी छः हो गया, तो छः अंडर रूट सिक्स एच, यानी इसको एच रूट अंडर सॉरी इसको एच अंडर रूट सिक्स भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर सी हो जाएगा। इस प्रकार से निकालना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये आते हैं एग्जाम के अंदर। नेक्स्ट देखिए आपके पास question, the electronic configuration of a tri positive ions in one S two, two S two, two P six and its mass number is twenty seven, the number of neutrons and proton present in its nucleus will be respectively. तो देखिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन कॉन्फ़िगरेशन दे रखा है one S two, two S two और टू पी सिक्स, और मास नंबर हमारे पास दे रखा है, तो हमें निकालना है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हमारे पास जब ट्राई पॉजिटिव आयन का दे रखा है तो इसका मतलब वो क्या है, उसमें तीन पॉजिटिव चार्ज है, और यहाँ पर ट्राई पॉजिटिव का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो, वो दे रखा है, तो उसमें कितने इलेक्ट्रॉन हैं आपको दिख रहे हैं, दो ये हो गए, दो चार और छः कितने हो गए, चार और छः दस हो गए, और क्योंकि वो ट्राई पॉजिटिव है तो इसका मतलब तीन इलेक्ट्रॉन और होंगे, तो इसका मतलब उसके अंदर टोटल तेरह इलेक्ट्रॉन होंगे। तो नंबर ऑफ उसका जो इलेक्ट्रॉन है, एटॉमिक नंबर है वो तेरह हो गया। और जब तेरह एटॉमिक जो नंबर है दोस्तों, इसका मतलब प्रोटॉन्स की संख्या उसमें तेरह ही होंगी। अब अगर हमें जो है उसके अंदर हमें निकालना है, मास नंबर दे रखा है सत्ताईस, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन निकालने के लिए क्या करेंगे, मास नंबर सत्ताईस में से तेरह को माइनस कर देंगे तो निकल के आ जाएगा चौदह, ठीक है। इस प्रकार से हमारे पास ये दोनों चीज़ें निकल के आ जाएगी। राइट आंसर ऑप्शन डी है चौदह और तेरह, ठीक है। ये आपने देख लिया किस प्रकार से प्रोटॉन की संख्या हमारे पास तेरह थी, द्रव्यमान संख्या सत्ताईस दे रखी है, और न्यूट्रॉनों की संख्या निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मास नंबर में से जो है प्रोटॉन्स की संख्या माइनस करनी पड़ेगी, जो चौदह निकल के आ गई। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर अगेन क्वांटम नंबर से है। The value of four quantum number for the last electrons of potassium. तो इलेक्ट्रॉन यानी पोटेशियम के लास्ट इलेक्ट्रॉन के लिए हमें क्वांटम नंबर की वैल्यू निकालने को कह रहे हैं, ठीक है। तो पोटेशियम का हम जानते हैं कि उन्नीस होता है और उसका जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे तो कितना आएगा लास्ट में, ऑर्गन अठारह, अठारह के बाद जो है वो क्या होता है, टू, एक ही इलेक्ट्रॉन बचता है और वो एक इलेक्ट्रॉन जो है वो किसमें जाता है, एस में जाता है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर देख लीजिए आप, एक इलेक्ट्रॉन जब फोर एस में जाएगा तो फोर एस में जाने का मतलब है कि उसके अंदर जो एन की वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, फोर हो जाएगी, क्योंकि एन एस में वन इलेक्ट्रॉन गया है और जब एस में गया है तो उसका मतलब एल की वैल्यू जीरो हो जाएगी, और जब एस की वैल्यू जीरो है तो एम की वैल्यू क्या हो जाएगी, ऑब्वियसली जीरो होगी, और एस की वैल्यू प्लस हाफ हो जाएगी, इसलिए ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, आसान क्वेश्चन है, इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर देखिए अगेन वो क्वेश्चन आ गया है, number of nodal planes, nodal point four P orbital will be, ठीक है। तो फोर पी जो ऑर्बिटल्स है उसमें हमें नंबर ऑफ नोडल प्लेन्स निकालने, तो उसके लिए जो है वो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए क्या होता है। पहले मैं इसको नोडल प्लेन आपको अलग से समझाऊंगा फिर बताऊंगा, अगले क्वेश्चन लास्ट में बताऊंगा ये, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, the orbital angular momentum for a three P orbital is, तो ये अगेन वही क्वेश्चन आ गया, एंगुलर ऑर्बिटल मोमेंटम अभी हमने बात की कि क्या होता है, L into L plus one into H होता है, और यहाँ पर थ्री पी ऑर्बिटल के लिए जो है एल की वैल्यू निकाल लेंगे तो एस के लिए वन होती है, पी के लिए क्या होती है, सॉरी एस के लिए जीरो होती है, पी के लिए वन होती है। तो वन की वैल्यू जब हम यहाँ पर पुट करेंगे फॉर्मूले के अंदर तो क्या हो जाएगा, टू इंटू टू यानी अंडर रूट टू एच, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप किस प्रकार से L into L plus one में जो है हमने एल की वैल्यू वन पुट की है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर बात हुई है थ्री पी ऑर्बिटल के लिए और पी के लिए एल की वैल्यू वन होती है, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर फर्स्ट हो गया। I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे। नेक्स्ट देखिए, In an atom no two electrons can have same value for all the four quantum number, this is called. तो इसको क्या कहते हैं, ये आसान क्वेश्चन है। जबकि चारों क्वांटम नंबर, नंबर का मान एक नहीं हो सकता है, तो ये किसने कहा है, पाउली जो है उन्होंने अपने एक्सक्लूजन प्रिंसिपल के अंदर ये बात कही है कि एक न एक जो क्वांटम नंबर है उसका वैल्यू अलग होगा किन्हीं भी दो इलेक्ट्रॉन्स के लिए, है ना, क्योंकि एक परमाणु के अंदर, सॉरी, एक ऑर्बिटल के अंदर दो होंगे मैक्सिमम, तो मैक्सिमम दो होंगे तो उसमें एक हमेशा क्लॉकवाइज होगा, दूसरा एंटी क्लॉक हो जाए वाइज होगा ही होगा। तो इसका मतलब चारों जो है वो उसकी वैल्यू कभी भी समान नहीं हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, एक completely filled d orbital d ten, तो एक पूरी तरीके से भरा हुआ जो डी ऑर्बिटल डी टेन होता है, क्या होता है, तो पहला यहाँ पर स्पेरिकली सिमेट्रिकल होता है, ऑक्टाहेड्रिकली सिमेट्रिकल, टेट्राहेड्रली सिमेट्रिकल होता है, या shape demand depend on the atoms. तो यहाँ पर जो कंप्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल होता है दोस्तों वो आपका स्फेरिकली सिमेट्रिकल होता है, क्योंकि उस पर डी ऑर्बिटल में आपने देखा होगा कि चारों तरफ जो है इलेक्ट्रॉन इस प्रकार से समान रूप से डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। तो इस प्रकार से वो क्या होगा, एक स्फेरिकली सिमेट्रिकल उसको डिस्ट्रीब्यूशन कहेंगे, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन में के अंदर वो अगेन वही कह रहा है कि फॉलोइंग सेट के लिए हमें क्वांटम नंबर बताना है, किसके लिए, थ्री पी जेड के लिए। तो थ्री पी जेड में एन की वैल्यू तो हम जान गए हैं कि क्या होगा, थ्री होगी। पी के लिए जो है वन, एल की वैल्यू वन हो जाएगी, और एम की जो है वैल्यू है वो हमेशा, क्योंकि जेड ऑर्बिटल है तो पहले पी के अंदर किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूशन होता है ये देख लेते हैं। ये तीन है, इसमें एक होता है आपका एक्स, तो थ्री पी एक्स होगा, फिर आपके होता है थ्री पी वाई और फिर पी जेड। तो इसमें सबसे पहला होता है माइनस वन, दूसरा जीरो और तीसरा प्लस वन। तो इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि जेड ऑर्बिटल की बात हुई तो प्लस वन हो जाएगा, इसलिए एम की वैल्यू प्लस वन, तो बी राइट आंसर हो जाएगा। ये बात आप समझ पा रहे होंगे, थ्री पी जेड ऑर्बिटल के लिए एम की वैल्यू प्लस वन होती है, ये बात याद रखना। इस प्रकार से आप देख सकते हैं पी एक्स के लिए माइनस वन, पी वाई के लिए जीरो और पी जेड के लिए प्लस वन, ठीक है। बाकी एन और एल की वैल्यू आप समझ चुके हैं। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है electronic configuration of nitrogen one S two, two S two, two P X in में एक है, फिर टू पी वाई में एक है, टू पी जेड में एक है, इज अकॉर्डिंग टू। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन दिखा रखा है ये किसके अकॉर्डिंग है, पहला है ऑफ बाउ प्रिंसिपल, दूसरा है पाउली का एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, तीसरा मॉडर्न पीरियोडिक लॉ और चौथा है Hund rule of maximum multiplicity. तो यहाँ पर देखिए जो डिस्ट्रीब्यूशन दिखा रखा है दोस्तों वो किसके अकॉर्डिंग है, यहाँ पर देखिए जो पी, पी ऑर्बिटल्स है उसमें सब में एक एक इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन है। तो ये किसने कहा है, ये आपके Hund's rule of maximum multiplicity जो है ये बताता है हमारे पास कि पहले जो है वो सारे जो है ऑर्बिटल्स हैं उसमें एटलीस्ट एक एक इलेक्ट्रॉन भर जाना चाहिए, उसके बाद ही पेयरिंग होगी, ठीक है। तो ये Hund rule of maximum multiplicity बताता है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देख लिए।
The expression for calculating the total number of electrons in n one in any one electron one energy level of an atom is. तो यहाँ पर किसी ये एक्सप्रेशन बताना है हमें कि टोटल एनर्जी कैलकुलेट किससे होती है। तो टोटल जो एनर्जी है दोस्तों, हम जानते हैं कि एल के लिए जो ऑर्बिटल है वो मान उसका कहाँ से कहाँ तक होता है, जीरो से लेकर और एन माइनस वन तक होता है। और उन सब का समेशन हम करते हैं किससे, ये जो एक्सप्रेशन डी वाला दिख दिख रहा है आपको, summation of two into two L plus one, जहां पर कि जो एल की वैल्यू है वो वेरी कर रही है कहाँ से लेकर कहाँ तक, देख सकते हैं कि जीरो से लेकर और N plus minus N minus one तक वेरी कर रही है, यानी कि जीरो मिनिमम वैल्यू जीरो होगी और कहाँ तक होगी, जहां पर जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है उससे एक कम तक इसकी वैल्यू जाती है। इन सभी का जो समेशन है वो एनर्जी टोटल इलेक्ट्रॉन की एनर्जी को बताएगा। ठीक है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है the quantum number of numbers for an electron in two p orbitals. तो टू पी ऑर्बिटल्स में जो क्वांटम नंबर है वो बताने हैं। तो अगेन जो है हम वही क्वेश्चन बार बार कर रहे हैं, एन की वैल्यू यहाँ पर टू हो जाएगी और पी के लिए जो है एल की वैल्यू टू हो जाएगी। तो ये आसान क्वेश्चन है, सॉरी वन हो जाएगी, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर डिटरमाइंस। तो पहला है आपके पास शेप ऑफ ऑर्बिटल्स, सेकंड है ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल्स, सी है total energy of an orbitals orbital and D है आपके पास स्पिन ऑफ एन ऑर्बिटल। तो हमारे पास बताना है कि जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है वो क्या डिटरमाइन करता है, तो जल्दी से बताइए। तो जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, ये आपको क्वांटम नंबर के अंदर मैंने बता रखा है कि जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है वो क्या करता है, टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स बताता है। इसका मतलब वो क्या कर रहा है कि कक्षकों का अभिविन्यास यानी कि ओरिएंटेशन के बारे में जानकारी देता है। ठीक है, तो यहाँ पर बी जो है राइट आंसर हो जाएगा, ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल्स को बताता है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। ए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, a p orbital is an atom is in the absence of a magnetic field is. तो अगर हमारे पास चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति हो तो उस कंडीशन में जो जो पी ऑर्बिटल है दोस्तों वो क्या होगा। तो पी ऑर्बिटल का शेप आप जानते हैं कि क्या होते हैं, तीन तरह के होते हैं, तीनों एक्सिस पे, P X, P S, P Y और पी जेड। तो इसका मतलब अगर किसी भी प्रकार का मैग्नेटिक फील्ड अनुपस्थित हो तो उस स्थिति में ये क्या होगा, थ्री फोल्ड डीजनरेटेड इसका स्ट्रक्चर होगा। ठीक है, ये आप जानते हैं। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए, the maximum number of electrons which can be present in a sub level of quantum number n is equal to three, L is equal to one. तो यहाँ पर अगेन हमें वही चीज़ पूछी गई है कि टोटल जो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कितने हो सकते हैं, जहाँ पर बात हो रही है कि sub level of quantum number जो है वो एन है वो थ्री है और एल की वैल्यू वन है। तो इस प्रकार से आपको करना है कैसे, जो एन है उसके लिए वो थ्री, थ्री दिया हुआ है, एल की वैल्यू, एल की वैल्यू वन दी हुई है, तो पी सबसेल आसानी से आप समझ सकते हैं कि पी की बात हो रही है, और पी में जो अधिकतम इलेक्ट्रॉन है वो छः होते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं, आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखिए, which one of the following statement is not correct, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। तो पहला है electrons move around the nucleus in central permitted stationary orbit. Second है आपके पास the radius R of the orbit depend upon the principal quantum number. Third है the elliptically of the ellipticity of the orbit is determined by the magnetic quantum number. तो ये तीसरा ही एक्सप्रेशन हमारे पास गलत है। इलेक्ट्रिसिटी जो है वो ऑर्बिट की डिटरमाइंड नहीं करती है क्वांटम नंबर, बल्कि ओरिएंटेशन को देखती है। अभी हमने इससे पहले ही बात की थी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, the number of nodes for three S, three P and three D orbitals is respectively. तो यहाँ पर देखिए, अब ये नोड्स वाला क्वेश्चन है, ये मैं फाइनली आपके सामने बताता हूँ। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो नोड्स हैं वो होते क्या हैं। तो नोड्स दोस्तों, the, the nodes point is a point at which there is a zero probability of finding an electrons. तो इलेक्ट्रॉन की पाए जाने की जो संभावना है वो जीरो या टेन टू जीरो होती है। ऐसे जो क्षेत्र हैं वो कहलाते हैं ऑर्बिटल नोड्स कहलाते हैं। और इसमें भी टाइप्स, दो टाइप्स के होते हैं। There are two types of nodes, जिनको हम कहते हैं radical, radial nodes and angular nodes. The number of angular nodes is always equal to the orbital angular momentum quantum number L. तो जितनी एल की वैल्यू होती है दोस्तों, उतने ही उसमें आपके जो एंगुलर नोड्स हैं वो होते हैं, जितने नंबर ऑफ एल होंगे। जबकि जो रेडियल नोड्स है उसके लिए हमें क्या होता है, एक फॉर्मूला याद रखना होता है। वो क्या है, टोटल नंबर ऑफ जो एन है उसमें से वन माइनस करके और माइनस एल, ये इसका फॉर्मूला याद रखना होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कि टू एस ऑर्बिटल के लिए हमें बोला जाए नोड्स निकालने के लिए, तो टू एस ऑर्बिटल के लिए जो एन की वैल्यू है वो टू हो जाएगी, क्योंकि टू एस है और एल की वैल्यू एस है तो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो नंबर ऑफ एंगुलर जो नोड्स हैं वो क्योंकि एल की वैल्यू जीरो है तो वो भी जीरो होगी, जबकि नंबर ऑफ जो रेडियल नोड्स हैं वो क्या होगी, एन की वैल्यू टू है उसमें से एक माइनस करके माइनस एल करेंगे, तो टू में से एक माइनस करके टू हो, ऑब्वियसली वन होगा, और उसमें से जीरो माइनस करके कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ पर आंसर निकल के आ जाएगा वन। तो इस प्रकार से जो टू एस ऑर्बिटल है उसमें नोड्स जो है रेडियल नोड्स यही वाले पूछे जाते हैं, तो वो वन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट टू पी ऑर्बिटल के अंदर हम बात करें तो एन की वैल्यू जो है वो टू पी में टू हो जाएगी, और एल के लिए जो, जो एल की वैल्यू है वो चूंकि पी है तो वन हो जाएगी। तो टू जो एंगुलर नोड्स है वो तो उतना ही होंगे जितने एल होंगे, यानी कि वन होगा, जबकि जो रेडियल नोड्स हैं वो हो जाएंगे, हो जाएगी N minus one minus L, तो दो में से एक गया और एक बचेगा और वापस जो है उसमें से एक माइनस करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो टू पी ऑर्बिटल्स है उसमें जीरो नोड्स फाइंड होंगे। तो I hope आप लोगों को अब समझ में आ रहा होगा कि इस प्रकार से हमें नोड्स को फाइंड करना है। तो यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन के अंदर अगर वापस से हम क्वेश्चन पे बात करें तो यहाँ पर हमारे पास थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी तीनों ऑर्बिटल्स के लिए बात की गई है। तो थ्री एस ऑर्बिटल के लिए एन जो है वो थ्री हो जाएगा और एन जो एल है उसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो थ्री में से दो गया तो एक, सॉरी थ्री, तीन में से एक गया तो दो ही बचेगा, सॉरी जीरो गया तो तीन ही बचेगा। N minus one minus L है ना, तो जीरो माइनस करके तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन वन माइनस करने के बाद टू जो है वो बच जाएगा। तो इसका मतलब थ्री एस के लिए टू होगा। और थ्री पी, अगेन जब हम थ्री पी ऑर्बिटल की बात करेंगे सेकंड वाला, तो थ्री पी के लिए जो है एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। <clears throat> और एन की वैल्यू जब थ्री होगी तो दोस्तों उसके लिए जो है हम फॉर्मूले में जब रखेंगे एन माइनस वन और पी की एन माइनस वन यानी कि थ्री में से वन गया टू, और पी जो है वो क्या होता है वन होता है, तो अगेन उसमें से एक माइनस हो जाएगा तो बचा बचेगा एक। तो इसका मतलब थ्री पी की जो वैल्यू है वो निकल के आ जाएगी वन, उसमें एक नोड होगा। और थ्री डी के अंदर जब हम बात करेंगे थ्री डी, तो थ्री डी में जो है दोस्तों आपको पता है कि एन की वैल्यू तीन होती है और उसमें से एक माइनस करना है फॉर्मूले के अनुसार। और एल के लिए जो है क्या होता है, एल, एल जो है वो टू होता है, जब थ्री में से दो गया दो और दो में से फिर दो गया तो जीरो बचेगा। तो इस प्रकार से हमारे पास नोड्स जो है वो कितने हो गए, जीरो हो गए, इसलिए बी जो है राइट आंसर हो गया। तो I hope आप समझ गए होंगे कि हमको किस प्रकार से ये फॉर्मूला याद रखना है, एन माइनस वन और माइनस एल, ठीक है, ये फॉर्मूला बेसिकली याद रखना है। और अगर एंगुलर नोड्स की बात करेंगे तो वो तो जितने नंबर ऑफ एल हो गए उतने ही नोड्स होते हैं। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए, an orbital for which electron probability distribution is spherically symmetric about the nucleus. तो न्यूक्लियस के अबाउट जो है अगर स्फेरिकली सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन है इलेक्ट्रॉन का तो कौन सा ऑर्बिटल हो सकता है, two P, three S, three P या थ्री डी। तो अभी हमने बात की कि जो थ्री डी ऑर्बिटल है वो उसके चारों तरफ जो है समान जो है संभावनाएं होंगी डिस्ट्रीब्यूशन की इलेक्ट्रॉन की, तो इस प्रकार का जो है वो सिमेट्रिकल कहलाएगा, है ना। ये आप देख सकते हैं कि चारों तरफ जो है वो इक्वल जो है उसकी संभावनाएं हैं, तो ये एक सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन कहलाएगा, ठीक है, स्फेरिकली सिमेट्रिकल। नेक्स्ट देखिए थ्री एस ऑर्बिटल हैज, तो थ्री एस ऑर्बिटल में अभी हमने बात की कि थ्री जो है एन हो जाएगा और एस जो है जीरो होता है, तो तीन में से एक गया दो, तो दो नोड्स इसमें होते हैं, राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए the angular momentum for a filled two P orbital, तो ये हमने अभी पहले भी डिस्कस कर लिया है कि एंगुलर जो मोमेंटम होता है वो क्या होता है, N L plus one into H under root, sorry, ठीक है। तो अंडर रूट जो है वो L into L plus one into H, और यहाँ पर जो कि टू पी ऑर्बिटल की बात हुई तो पी ऑर्बिटल के लिए जो एल की वैल्यू है वो वन हो जाएगी, तो वन इंटू वन टू और टू इंटू वन, तो एच रूट टू यहाँ पर आंसर निकल के आ जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, आगे नहीं चलते हैं, इसमें इतना ही क्वेश्चन हम करेंगे, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये जो है सेशन अच्छा लगा होगा दोस्तों। हमने इसमें लगभग thirty two thirty three question जो है डिस्कस किए और आने वाले टाइम में भी जो है जो लोग मेरे साथ जुड़ेंगे तो वो इसी प्रकार से हम सारी चीज़ें डिस्कस करते हुए सिलेबस को अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आगे की चीज़ों के लिए मैं वहीं पर इंफॉर्मेशन आपको दूंगा, ठीक है। तो अभी के लिए इतना काफ़ी है। Thank you so much, have a good day, thank you.